अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। हम लोग जो पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है that morning, जिसको लिखने वाले हैं Ted Hughes. Ted Hughes का ये एक और इम्पॉर्टेंट वर्क है। इससे पहले भी हम एक वर्क डिस्कस कर चुके हैं और आगे भी करेंगे। पहले जो हमने वर्क डिस्कस किया वो था the Jaguar, जिसमें देखा जैगुआर जो है वो सिंबलाइज कर रहा है होप को, रेवोल्यूशन को, फ्रीडम फाइटर को, the ones who fight for the noble cause, ठीक है। और साथ ही साथ हमने उसमें थोड़ा सा Ted Hughes का इंट्रोडक्शन भी कवर कर लिया था। आज फिर हम थोड़ा सा राइटर को कवर कर लेते हैं, इसके अंदर के राइटर कौन थे, कहाँ से बिलोंग करते थे। और मैं एक Ted Hughes के ऊपर सेपरेट लेक्चर भी बना दूँगी जिसके अंदर मैं सारा का सारा Ted Hughes को एक्सप्लेन कर दूँगी ओवरऑल। अभी मैं बता दूँ वैसे जो ऊपर ऊपर की इंपॉर्टेंट बातें हैं Ted Hughes के बारे में, वो ये कि Ted Hughes जो है वो 1930 में पैदा हुए, 1998 में इनकी डेथ हो गई। ये एक ब्रिटिश पोइट थे, इनकी शादी अमेरिकन पोइट सिल्विया प्लैथ से हुई थी। और इसके अलावा Ted Hughes का किसी और लड़की के साथ भी अफेयर था। पर्सनल लाइफ जो थी Ted Hughes की राइटिंग के अंदर इतनी नज़र नहीं आती। पर्सनल लाइफ ने इनकी राइटिंग को इतना इफेक्ट नहीं किया, इतना इन्फ्लुएंस नहीं किया। लेकिन ऑन the other hand इनकी जो मिसेस थी सिल्विया प्लैथ, उनकी राइटिंग के अंदर हम लोगों को पर्सनल मेलनकली भी नज़र आती है, पर्सनल लाइफ के एक्सपीरियंस नज़र आते हैं, ऑटोबायोग्राफी नज़र आती है। एनी how Ted Hughes की जो मेजर थीम है उसके बारे में बात कर लेते हैं। इनके लिए एनिमल इंपॉर्टेंट थीम है। इन एनिमल के थ्रू ये जो है ह्यूमन बीइंग को रिप्रेजेंट करते हैं, एनिमल के थ्रू ये वॉयलेंस को रिप्रेजेंट करते हैं, एनिमल्स के थ्रू ही ये वॉर को रिप्रेजेंट करते हैं, एनिमल्स के थ्रू ही रेवोल्यूशन की बात करते हैं। तो एनिमल इमेजरी ये यूज़ करते हैं। एनिमल इनके लिए एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, इंपॉर्टेंट थीम है, इंपॉर्टेंट इमेजरी है, इंपॉर्टेंट मेटाफर है। ठीक हो गया। फिर उसके अलावा इनको पोइट ऑफ चिल्ड्रन भी कहा जाता है क्योंकि इनकी जो पोएम होती हैं इन्होंने मोस्टली चिल्ड्रन के लिए लिखी और साथ ही साथ इजी टू अंडरस्टैंड भी हैं। अब हम शुरू करते हैं हमारे आज का लेक्चर शुरू। आज हमने पढ़नी है that morning. लाइंस को डिस्कस करने से पहले मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूँ कि ये पोएम लिखी कब। ये पोएम 1983 में इनका पोइट्री का एक कलेक्शन था रिवर, उसके अंदर ऐड की गई that morning. और ये एक सिंबॉलिक पोएम है, लिरिकल पोएम है, कॉलिक्यूअल पोएम है और साथ ही साथ कोहेरेंट भी है। इसमें कोहेरेंस भी नज़र आएगी हम लोगों को। इसमें हम देखेंगे कैसे एक पोइट फिशिंग करने गया और वहाँ पे ये एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस में, एक विजनरी एक्सपीरियंस में ट्रांसफ़र हो गया। और पोइट जो है बेसिकली अपने बेटे के साथ एक लेक पे गया था, वहाँ पे ये फिशिंग करने के लिए गया था और उधर जाके जो इसने एक्सपीरियंस किया इसने उसको इस पोएम में लिखा। और इस पोएम की एक ख़ास बात यह है कि इस पोएम की कुछ लाइंस जो है वो आपस में कंट्रास्टेड तौर पे यूज़ की गई हैं, मतलब पहले कोई और आइडिया चल रहा होगा तो बाद में कोई और आइडिया चल रहा होगा। इसमें पोइट जो है कुछ सिंबल यूज़ करेगा, जैसे कि सैल्मन, सैल्मन सिंबलाइज कर रहा होगा ब्लेसिंग ऑफ गॉड को। फिर है जर्नी यहाँ पे दिखाई जाएगी, जर्नी सिंबलाइज कर रही होगी जर्नी फॉर ट्रूथ को, जर्नी ऑफ ट्रूथ को। फिर बियर्स हैं, बियर्स जो हैं वो इंस्टिंक्ट को सिंबलाइज करेंगे, वॉयलेंस को सिंबलाइज करेंगे।
और ह्यूमन बीइंग को सिंबलाइज करेंगे कि ह्यूमन बीइंग जो है वो इंस्टिंक्टिव होते हैं लाइक एनिमल, और साथ ही साथ वो इसमें सिंबलाइज करेंगे rational man versus the animal man. इस पोएम में जो पोइट का एटीट्यूड होगा वो रोमांटिक होगा और अप्रोच इसकी मिस्टिकल होगी। इसमें पोइट एक जर्नी को डिफाइन करेगा, डिस्क्राइब करेगा, वो जर्नी होगी वर्ल्ड ऑफ विजन की। पोइट बताएगा अपना स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस जब ये फिशिंग करने गया था उस दौरान, कैसे फिशिंग करते हुए ये विजनरी एक्सपीरियंस में ट्रांसफॉर्म हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गई इसकी। एक रेफरेंस के अकॉर्डिंग पोइट अपने बेटे के साथ एक लेक पे गया और दूसरे रेफरेंस के अकॉर्डिंग पोइट जो है नेटिव लैंकेस्टर्स के साथ, लैंकेस्टर बेसिकली इंग्लैंड में एक प्लेस का नेम है, एक टाउन का नेम है, उनके साथ आता है एक जगह पे, एक पॉन्ड पे, जहाँ पे बहुत ज़्यादा सैल्मन जो है वो स्विमिंग कर रही होंगी। जैसे कि लाइन देखें, we came where the salmon were so many, कि हम वहाँ गए जहाँ पे सैल्मन बहुत ज़्यादा थी। टेंसेस पे गौर करें, केम, वर, यानी कि ये जो पोएम है ये पास्ट टेंस में लिखी गई है। So steady, so space, so far aimed. अब वो क्या कहती कहती बहुत सिक्योर थी, फर्मली फिक्स थी, बैलेंस स्टेट में थी, स्पेस्ड, उनमें स्पेस था, ब-, मतलब एक बैलेंस वे में वो जो सैल्मन थी पानी के अंदर स्विमिंग कर रही थी, उनमें एक गैप भी था कि एक दूसरे के साथ अंदर नहीं बज रही थी। बैलेंस्ड वे में, साफ सुथरे तरीके से, केयरफुली दे वर स्विमिंग, स्विमिंग, मतलब मार धाड़ नहीं कर रही थी कि मेरी जगह है मुझे दो, तुम पीछे हो जाओ। बड़े ही तरीके से वो सारे के सारे सैल्मन जो थे पानी के अंदर तैर रहे थे, बगैर लड़े बगैर झगड़े। सिंबॉलिक लाइन है, मीन्स टू से अगर ह्यूमन बीइंग को देखा जाए यहाँ पे तो ह्यूमन बीइंग कैसे होते हैं, अपने राइट के लिए फ़ाइट करते हैं, इवन के नेगेटिव वे में भी, नेगेटिव मीन्स को भी अचीव करने के लिए भी एक दूसरे से मार धाड़ शुरू कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे वो कहता है कि they were so steady, so space, so far aimed, मतलब बैलेंस थी, फिक्स थी, सिक्योर थी, स्पेस्ड में थी, उनमें गैप था और स्विमिंग कर रही थी। On their inner map England could add. On their inner map मतलब अपने माइंड के अंदर एक मैप को फॉलो करते हैं, दे आर ट्रैवलिंग, वो ट्रैवलिंग कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, एक और क्रिटिकल हम तौर पे देखें, एक और एस्पेक्ट देखें तो वो कहता है इतने ज़्यादा वो लाइक बैलेंस्ड वे में थे, सीक्वेंस में थे, ऐसा लग रहा था कि they are performing a ritual, any ceremony, ठीक है, कोई सेरेमनी परफॉर्म कर रहे हैं। और इनकी इस हार्मनी को देखकर, इस परफॉर्मेंस को देखकर जो पोएट और उसका बेटा निकोलस, ठीक है, They are enjoying the scene, ठीक है, वो इस सिनारियो को एंजॉय कर रहे हैं। मैंने बताया दो रेफरेंस आते हैं, एक में कहा गया कि लैनकेस्टर्स थे, दूसरे में कहा गया निकोलस, लेकिन निकोलस वाला स्ट्रॉन्ग रेफरेंस है क्योंकि मोस्टली पता लगता है कि राइटर ने खुद भी कहा वो अपने बेटे के साथ ट्रैवलिंग पे गया था, ठीक है। तो यहाँ पे निकोलस को हम ऐड करेंगे, निकोलस जो है उसका बेटा और ये खुद, दोनों क्या कर रहे हैं, they are enjoying the scene of salmon there swimming. फिर कहता है only the sooty twilight of youth South Yorkshire. Yorkshire place है, वहाँ का इन्वायरमेंट बता रहा है कि जो इन्वायरमेंट था that was sooty. Sooty refers to कि काला सा धुआं हुआ हुआ था हर जगह पे, ब्लैक इन्वायरमेंट था। जैसे जब भट्टी में आग लगी हो तो भट्टी के ऊपर से काले रंग का धुआं निकलता है ना, या फिर कहीं पे बॉम्ब ब्लास्ट हो जाए तो वहाँ पे काला काला धुआं हो जाता है ना, उसको कहते हैं। और टाइम कौन सा है, ट्वेलाइट का, जब मगरिब का टाइम हो रहा होता है, मतलब आधी रात हो रही होती है उस टाइम पे, ठीक है। अब क्या हुआ, वो जो सीन था चार्मिंग सीन, अचानक कन्वर्ट हो गया कहाँ पे, एक खौफनाक सा सीन बन रहा है। क्यों, ये धुआं किससे हुआ, वॉयलेंस से, ठीक है। Hung with the drumming drift of Lancasters. Lancasters जो थे वो अपने फाइट की वजह से बड़ा फेमस थे, अपने बॉम्बर प्लेन की वजह से फेमस थे। ड्रमिंग ड्रिफ्ट, ड्रमिंग ड्रिफ्ट मतलब ज़ोरदार सी आवाज़ छोड़ना। अब क्या हुआ, कहता है अचानक ही बॉम्बर प्लेन यानी कि लैनकेस्टर्स अपेयर हुए, जिससे आसमान में एक ज़ोरदार सी आवाज़ आई और उधर क्या हुआ, धुआं धुआं होने लग पड़ा, ठीक है। अब ये जो सूटी ट्वेलाइट की हुई थी इनके बॉम्बर प्लेन की वजह से। Till the world had seemed capsizing slowly. World capsizing slowly means, capsizing होता है कि किस उल्टा हो जाना, टर्न हो जाना, मुड़ जाना। कहता फिर क्या हुआ, जो दुनिया थी आहिस्ता आहिस्ता मुड़ने लगी, उल्टी हो गई, टेढ़ी हो गई। इन शॉर्ट पोइट जो है वो नेचर की ब्यूटी इंजॉय कर रहा था प्रीवियस लाइंस में, और इन लाइंस में आके जो नेचर की ब्यूटी थी वो बॉम्बर प्लेन की वजह से डिस्ट्रॉय हो गई। जो सीन था वो स्पॉइल्ड हो गया by the appearance of bomber plane. तो यहाँ पे हमारे पास थीम कौन सा आ गया, थीम ऑफ वायलेंस आ गया। साथ साथ हमने पिछली लाइन में देखा थीम कौन सा था, थीम ऑफ नेचर था, एनिमल्स का थीम था, ठीक है। नेक्स्ट लाइन्स देखते हैं, उसमें क्या होता है। Solemn to stand there in the pollen light, waist deep in wild salmon swaying mast, as from the hand of God there the body body. अब क्या हुआ, सोलम मतलब सीरियस। अब क्या हुआ, पोइट वापस चला गया है कहाँ, अपनी इमेजिनेशन में।
अपने विजन में दोबारा से इंजॉय करने लगा ब्यूटी ब्यूटी ऑफ नेचर, ठीक है, नेचुरल ब्यूटी, यानी कि जो सैलमन थे उनकी ब्यूटी को। पोलन लाइट कहते हैं येलो लाइट को, जो कि दे कौन रहा है, प्रोवाइडेड बाय जो सैलमन है वो सैलमन लाइट प्रोवाइड कर रहे हैं। सैलमन यहाँ पे बेसिकली ब्लेसिंग को सिंबलाइज कर रहे हैं। अब हुआ क्या है यहाँ पे, हुआ ये है कि बहुत ज़्यादा सैलमन इकट्ठे हो गए हैं। वो जो सैलमन फ़िश काफ़ी ज़्यादा तादाद में इकट्ठी हुई है, तो उनके इकट्ठे होने से ऐसा इसको लग रहा है कि बीकन ऑफ लाइफ बन गया है, ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे लाइट चल पड़ी है, ठीक है। They all together made the beacon of life. Waist deep in wild salmon swaying massed, massed मतलब लार्ज नंबर पे वही बात की गई है कि जो सैलमन थी पानी के अंदर काफ़ी ज़्यादा तादाद में पड़ी हुई थी, ठीक है। As from the hand of God, जैसा कि सारा कुछ जो है वो खुदा कंट्रोल कर रहा हो। There the body separated golden and imperishable, important line, बल्कि most important line. Negative capability use की गई है, कीट्स की तरह इसने भी यहाँ पे किया है। क्या किया है यहाँ पे आकर कि उन सैलमन को देखकर, उनके ग्रुप को देखकर ये अब ट्रांसफ़र कर चुका खुद को in the world of salmon, ठीक है। अब कहता है body there the body separated, body अलग हो चुकी है। अब कहाँ चले गई वो गोल्डन एंड इम्पेरिशेबल, वो डिवाइन डिविनिटी की तरफ चले चुकी जा चुकी है। इस यानी कि ख़त्म होने वाली दुनिया से निकल के लाफानी दुनिया की तरफ चले गई है। और वो लाफानी दुनिया कौन सी है? वो दुनिया नेचर की है, नेचुरल ब्यूटी की है। फिर कहते हैं from its doubting thought a spirit beacon lit by the power of the salmon. अब कहता है यहाँ से जो सैलमन थी उनकी जो पावर थी, उनकी पावर से एक स्पिरिट चला, एक बीकन आई, एक रोशनी आई, और वो रोशनी आकर इसको सैलमन की दुनिया में ले गई। मतलब क्या हुआ, इसने अब अब ये स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर ट्रांसपोर्ट हो चुका हुआ है, बॉडी को पीछे छोड़ दिया है, माइंड जो कि जो फुल ऑफ डार्कनेस था वो लाइटेड हो चुका हुआ है, और ऐसा दिमाग जिसको प्रॉब्लम नहीं है, फ्री है प्रॉब्लम से, उस लाइफ के अंदर ये ट्रांसपोर्टेशन हो गई है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ विजन हो चुकी हुई है इसकी। और अब ये इंजॉय कर रहा है नेचर को, नेचुरल ब्यूटी को, सलमन को, खुद सलमन बन के। फिर कहता है नेक्स्ट लाइन्स देखते हैं हम, that came on came on and kept on coming. Repetition हुई है कैम ऑन कैम ऑन। एक राइटर रेपिटेशन कब करता है पोएम के अंदर या अपनी राइटिंग के अंदर, जो वो किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस पे जोर देना चाहता हो। अब उस विजनरी वर्ल्ड में क्या हो रहा है, सलमन आती गई आती गई और अभी तक आ रही हैं, ठीक है। इसके पास सारा टेंस पास में यूज़ हुआ है। As if we flew slowly, जैसे हम आहिस्ता आहिस्ता उड़ रहे हों, देयर फॉर्मेशंस। अब क्या हुआ है, flying in the air and poet were flying with them too, ठीक है। पोएट खुद को सलमन कंसीडर कर रहा है, जैसे कि कीट्स ने खुद को नाइटिंगेल कंसीडर किया था, वैसे ही पोएट खुद को सलमन कंसीडर कर रहा है और कहता है वो जो सलमन थी वो हवा में उड़ना शुरू हो गई, मैं भी उनके साथ उड़ना शुरू हो गया।
और बेसिकली क्या हुआ, इससे ये एक अनदर वर्ल्ड में ट्रांसफ़र हो गया जो वर्ल्ड फुली डिवाइन था। अब ये जो फ्लाइंग है ना, ये सिम्बॉलिकली यूज़ किया जा रहा है मूवमेंट ऑफ फिश को। बताया जा रहा है कि जो मूवमेंट ऑफ फिश थी ना, उन्होंने राइटर को इम्पेरिशेबल वर्ल्ड में ट्रांसपोर्ट कर दिया। जैसे देखो नेक्स्ट लाइन है, as if we flew slowly their formations lifting us towards some dazzle of blessing, कि वो ब्लेसिंग की तरफ ले गई, वो इम्पेरिशेबल वर्ल्ड की तरफ ले गई, वो वर्ल्ड ऑफ हैप्पीनेस की तरफ ले गई। कहता है लेकिन अगर एक गलती होती तो क्या होता, ये वापस आ जाता। One wrong thought might darken, अगर एक गलत सोच आ जाती दिमाग में, एक फॉल्स आइडिया आ जाता दिमाग में, तो क्या होता है, दिस कुड बी डिक्लाइन, ख़त्म हो जाता है। As if the fallen world, अब यहाँ पे फॉलन वर्ल्ड जो है वो एडम और ईव की बात की गई है, यानी कि अम्मा हव्वा और हज़रत आदम की बात की गई है। सिम्बॉलिकली यहाँ पे इसने एक रेफरेंस को कोट किया है। एंड सैलमन वर और ओवर, कहता है अगर मैं एक भी गलत सोच दिमाग में ले आता तो ये सब कुछ ख़त्म हो जाता, सलमन भी ख़त्म हो जाती और मैं फॉल फ्रॉम द प्लेस, जिस प्लेस पे अब हूँ वहाँ से गिर जाता। As if these were the imperishable fish, imperishable हमेशा रहने वाली। नेक्स्ट लाइन्स देखें, that had let the world pass away, यानी कि जिस तरह ये हमेशा रहने वाली फिशेज है ना, इनके अंदर खो के क्या हुआ, मैं जो दुनिया थी उससे बहुत दूर चला आया, एक ऐसे वर्ल्ड में आ गया जिसके अंदर लॉन्ग लास्टिंग रहना चाहता था। देन क्या आता है, there in a mauve light of drifted lupins, lupins basically plants का नेम है। फिर कहता है, अ, मोव यानी कि purple colour, they hung in cupped hands of mountain. अब बेसिकली ये जो लेक था जिसके अंदर अभी सलमन है, ये ऐसे माउंटेन से सराउंडेड हुआ था, मतलब कवर्ड हुआ था, जो कि एक कप की तरह अपेयर हो रहा था। ठीक है, मतलब फॉर एग्जांपल ये एक कप है, एग्जांपल दे रही हूँ, और इर्द गिर्द माउंटेन है, ठीक है, इर्द गिर्द पहाड़ है, सेंटर में एक कप लाइक शेप बनी हुई है और यहाँ पे सारी लेक है। तो यहाँ पे वाली बात की, there in mauve light of drifted lupins, कि वहाँ पे पर्पल कलर के ल्यूपिन्स थे, प्लांट थे। They hung in cupped hands of mountain, ऐसा दिख रहा था जैसे कि वो पहाड़ों के कैप, कप्ड शेप हैंड्स के अंदर कवर्ड हो। और ये लेक जो है बेसिकली भरी हुई किससे, माउंटेन से भरी हुई है, इर्द गिर्द सराउंडिंग में इसके माउंटेन है और वो माउंटेन कप लाइक अपेयर्ड हो रहे हैं। Made of tingling atoms, tingling atoms मतलब जो कि ऐसा पानी वाइब्रेशन प्रोड्यूस कर रहा हो। इट हैड हैपेंड, ऐसा हुआ है। Then for a sign that we were where were we, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, राइटर ने एलिट्रेशन यूज़ की है, टी एच देन दैट, फिर दैट, फिर वी डब्ल्यू, फिर डब्ल्यू, फिर डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है। यहाँ पे एलिट्रेशन यूज़ किया है राइटर ने, रेपिटेशन ऑफ सेम लेटर और sound at the beginning of any word, connected word, ठीक है। तो यहाँ पे रेपिटेशन हो रही है। Two gold bears came down and swam like man. अब ये इम्पोर्टेंट बल्कि मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है। वापस आ गया जो राइटर अपने रियल वर्ल्ड में, विजनरी वर्ल्ड से निकल के, कहता once again came back from where were we started, वापस आ गया जहाँ से हमने शुरू की थी इस बात, बात अपनी। बात कहाँ से शुरू की थी? बात शुरू यहाँ से की थी कि वो गया था अपने बेटे के साथ सैल्मन्स देखने, अचानक वहाँ पे काला काला धुआं हो गया, वॉयलेंस दिखाई गई, उसके बाद चला गया जी ये अपनी विजनरी वर्ल्ड में। विजनरी वर्ल्ड से वापस आ गया, फिर देखता है, कहता है अचानक यहाँ पे क्या हुआ, दो बड़े बड़े गोल्ड बियर्स आए, वो बिल्कुल आदमियों की तरह तैर रहे थे। यहाँ पे बेसिकली बियर को कंपेयर किया जा रहा है ह्यूमन बीइंग के साथ, कहता वो आदमियों की तरह तैर रहे थे। बियर सिंबलाइज कर रहे हैं वॉयलेंस को, ठीक है। फिर आगे क्या होता है, अगली लाइन में देखते हैं, बिसाइड अस, हमारे पीछे, एंड डाइव्ड लाइक चिल्ड्रन, और बच्चों की तरह जंप लगाई पानी के अंदर, and stood deep water as on a throne. Throne basically royal chair को कहते हैं। कहते हैं उस, उस रॉयल चेयर में, मतलब इस रॉयल वाटर के अंदर जाके, गहरे पानी के अंदर जाके बिल्कुल सीधे खड़े हो गए। Eating pierced salmon off their talons. अब क्या किया इन्होंने, अपने शार्प क्लोज के साथ, अपने ते-, तेज़ जबड़ों के साथ वो जो सैल्मन थी उनको खाना शुरू कर लिया, तबाह करना शुरू कर दिया। सिंबॉलिक लाइन है कि ह्यूमन बीइंग जो है वो नेचर को डिस्ट्रॉय कर रहा है अपने मुफाद के लिए। ऐसे ही यहाँ पे जो एनिमल गया जाके नेचर जो ब्यूटी थी उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया। So we found the end of our journey. कहता है यहाँ पे क्या हुआ, हमारी जर्नी ख़त्म हुई। क्या हुआ जर्नी के अंदर? So we stood alive in the river of light. हम उस रिवर ऑफ लाइट के अंदर अलाइव खड़े रहे, among the creatures of light, creatures of light. Most important line है जिसमें बता ये रहा है कि जो आदमी है वो तो वहाँ पे खड़ा रहा, जिसने क्रूअल एटीट्यूड दिखाया, जिसने ब्रूटैलिटी दिखाई, जिसने जुल्म किया, लेकिन वहाँ पे जो क्रिएचर्स ऑफ लाइट थी, जो सैल्मन थी, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया, उनको मार दिया गया, उनको ख़त्म कर दिया गया। और क्रिटिकली ये भी देखा जाए कि कुछ आदमी, यानी कि जैसे कि इसका बेटा और ये खुद, दोनों जो थे वहाँ पे खड़े रहे। We stood alive in the river of light, वहाँ पे खड़े रहे। ये एक्ट ऑफ ब्रूटलिटी और क्रुएल्टी तो हो रहा था, लेकिन स्टिल ये क्या कर रहे थे, जो बाकी की भी वहाँ पे सैल्मन्स थी, उनकी जो लाइट थी उससे फैसिनेट हो रहे थे, उनकी लाइट को एंजॉय कर रहे थे और अपनी बॉडी को डिवाइन बॉडी ऑफ इमेजिनेशन समझ रहे थे, ट्रांसफिगर्ड हो चुके हुए थे इन सैल्मन्स, अपने आप को सैल्मन कंसिडर कर रहे थे और उस ब्यूटी को लाइक कर रहे थे। ठीक है, तो ये था पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस कर ली। इंपॉर्टेंट सिंबल जो थे सैल्मन, सैल्मन सिंबलाइज करा ब्लेसिंग ऑफ गॉड को, जर्नी सिंबलाइज करी जर्नी फॉर ट्रूथ को, बियर सिंबलाइज करे हैं इंस्टिंक्ट एंड वायलेंस को।
और हमने देखा इसके अंदर एजोनेंस का यूज़ किया गया, जब they came on came on kept on coming की बात की गई, वहाँ पे ए ओ ए ओ आवाज़ रिपीट हुई थी, ठीक है। एजोनेंस कहते हैं रेपिटेशन ऑफ वोवल साउंड। और उसके बाद हमने देखा इसमें एलिट्रेशन का भी यूज़ किया गया। जो पोएम की लैंग्वेज थी वो सिंपल थी, कॉलिक्वल थी, लिरिकल थी एंड कोहेरेंट थी। म्यूजिकल इफेक्ट्स आ रहे थे रीडर को पढ़ते हुए इसके, इसको, इस पोएम को। यहाँ पे कोई भी रेगुलर राइम स्कीम नहीं थी, लेकिन मोनोसिलेबल्स इसमें यूज़ किए गए थे ताकि जो लाइन का फ्लो है वो फास्ट हो सके। आई होप ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर के साथ। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।